Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप लोगों का यूपी पेट का एग्जाम 15 और 16 अक्टूबर को निर्धारित किया गया है। दोस्तों, अब बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है, इसलिए हम लोग मैराथन स्टार्ट कर दिए हैं। दोस्तों, इस video में टोटल 100 क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं पहले 30 क्वेश्चन का video बनाया था, उसमें बोला था कि आपको टोटल 300 क्वेश्चन कराऊंगा। दोस्तों, आज यह दूसरा video है, इसके बाद कल एक video और आएगा, उसमें जो बाकी क्वेश्चन है उसको हम करा करके 300 पूरा कर देंगे। दोस्तों, इस video में टोटल 100 क्वेश्चन रखे गए हैं, आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि UPSSSC exam में सबसे अधिक बार पूछे जाने की संभावना है, इसलिए दोस्तों पूरा video ध्यान से देखिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का video. जैन धर्म के त्रिरत्न हैं तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। याद रखिएगा, जैन धर्म के जो तीनों रत्न हैं वह सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी जो अंतिम तीर्थंकर थे जैन धर्म के, उनका जन्म हुआ था वैशाली में, बिहार के वैशाली में। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही, याद रखिएगा, ये 24वें तीर्थंकर थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साम्यवाद किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? जो साम्यवाद है किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जैन धर्म का। याद रखिए, साम्यवाद जो है जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट है, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो प्रथम जैन संगीति जो आयोजित की गई थी वो की गई थी पाटलिपुत्र में। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो महावीर जो स्वामी थे वो अपना उपदेश प्राकृतिक भाषा में दिए थे। किसमें? प्राकृतिक भाषा में। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म का जन्म कहाँ हुआ था? सो, माफ कीजिएगा, गौतम बुद्ध पूछा जा रहा है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथ में क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा, इसको बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण। जब गृह त्याग थे तो उसको महाभिनिष्क्रमण, जब उनकी मृत्यु हुई थी तो महापरिनिर्वाण बोलते हैं उसको, और जब पहला उपदेश दिए थे उसको बोलते हैं धर्मचक्र प्रवर्तन। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 44 है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोधगया में थी, उरुवेला में। याद रखिए, उरुवेला में, बोधगया में, ठीक है, निरंजना नदी के तट पर है। वर्तमान में कहाँ है? तो है बिहार में, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो पहला उपदेश महात्मा बुद्ध दिए थे सारनाथ में। कहाँ दिए थे? सारनाथ में। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 46 है दोस्तों, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है, तो बुद्ध धम्म संघ। याद रखिए, तीनों ये त्रिरत्न है बौद्ध धर्म के, बुद्ध धम्म संघ। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो महात्मा बुद्ध अपने सभी उपदेश पाली भाषा में दिए थे। किसमें? पाली भाषा में। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 महाजनपदों के बारे में किस बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है? तो जो 16 महाजनपद है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, उसमें किस बौद्ध ग्रंथ में उसका वर्णन है? तो है अंगुत, याद रखिएगा, अंगुत्तर निकाय में। किसमें? अंगुत्तर निकाय में। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पूछा गया है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो गांधार के, ये देखिए दोस्तों महाजनपद है उसकी राजधानी है, तो गांधार की राजधानी तक्षशिला है, है ये भी सही है। अंग की राजधानी चंपा था, ये भी सही है। मगध का राजधानी गिरिव्रज था, लेकिन कौशल का राजधानी मथुरा नहीं था, इसका राजधानी श्रावस्ती था। मथुरा जो राजधानी थी आपका वो था सुरसेन का, किसका? सुरसेन की राजधानी मथुरा थी, लेकिन कौशल का राजधानी श्रावस्ती थी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा क्योंकि यही गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो हर्यक वंश का जो आप याद रखिएगा पूछा गया है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? तो अजात शत्रु को। किसको? अजात शत्रु को कुणिक भी कहा जाता था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने कराई थी? तो पाटलिपुत्र जो नगर है उसकी स्थापना उदयन ने कराई थी। किसने? उदयन ने। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, निम्न में से किस शासक ने वैवाहिक संबंधों के आधार पर अपने साम्राज्य की स्थापना स्थिरता प्रदान की थी? तो वो बिंदुसार थे, बिंबिसार थे। कौन थे? बिंबिसार। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, अवंती, अवंती को मगध साम्राज्य में मिलाने का श्रेय किस शासक को जाता है? तो अवंती का जो अवंती साम्राज्य है उसको मगध में मिलाने का श्रेय जो है वह जाता है आपको शिशुनाग को। किसको? शिशुनाग को। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है, कालाशोक की राजधानी कहाँ थी? तो कालाशोक की राजधानी दोस्तों वैशाली थी। कहाँ थी? वैशाली। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक को सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा जाता था? तो पद्मना, यह देखिए पद्मानंद को, ठीक है, महापद्म नंद को, महापद्म नंद को क्षत्रियों का नाशक कहा जाता था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक कौन था? तो सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक था घनानंद। कौन था? घनानंद। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट है, सिकंदर कहाँ का शासक था? तो मकदूनिया का था। कहाँ का? मकदूनिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिकंदर एवं पोरस के बीच हुआ 326 ईसा पूर्व का युद्ध किस नाम से जाना जाता है? तो सिकंदर और पोरस के बीच जो 326 ईसा पूर्व में युद्ध हुआ था उसको वितस्ता का युद्ध या झेलम का युद्ध कहते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 59 है, चंद्रगुप्त मौर्य की सेंड्रोकोट्स के रूप में किसने पहचान की? चंद्रगुप्त मौर्य को जो सेंड्रोकोट्स के रूप में किसने पहचाना था, ये पूछा गया आपसे। तो ये पहचाना था विलियम जोन्स ने। किसने? विलियम जोन्स ने। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे चाणक्य। कौन? चाणक्य। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक एक रचना की थी, ठीक है, जो राजनीति से प्रेरित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने नंदवंश के किस शासक को समाप्त कर मौर्य वंश की स्थापना की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद को हरा करके आपके मौर्य वंश की स्थापना की थी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज किसके दरबार में रहता था? तो मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के ही दरबार में रहते थे। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य की विश्व प्रसिद्ध रचना है। तो कौटिल्य की विश्व प्रसिद्ध रचना मैं बताया हूँ अर्थशास्त्र है, ये राजनीति से प्रेरित है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका किसकी रचना है? तो इंडिका रचना जो है मेगास्थनीज की है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखते हैं, कौटिल्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त या चाणक्य था, ये तो सही है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सौराष्ट्र में सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, ये भी सही है। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम समय में जैन धर्म की दीक्षा ली और श्रवणबेलगोला में प्राण त्याग दिए, ये भी सही है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसमें सत्य पूछा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाँ, किसे मित्रोचेष्ट कहा? तो अमित्रघात जिसको बोलते हैं बिंदुसार को कहा था। किसको? बिंदुसार को। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? तो जो अशोक था वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था। इसमें यह पूछा जाता है किस शिलालेख में इसका वर्णन है, तो तेरहवें शिलालेख में, इसको याद रखिएगा। इसी समय जो अशोक है इसका हृदय परिवर्तन हुआ था और इसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ले ली थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो अशोक के शिलालेख को सबसे पहले किसने पढ़ा था? तो पढ़े थे जेम्स प्रिंसेप। किसने? जेम्स प्रिंसेप। इसका ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, जेम्स प्रिंसेप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का वर्णन है? मैं ऊपर भी बता चुका हूँ, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है, आक्रमण, तो तेरहवें शिलालेख में। किसमें? तेरहवें शिलालेख में। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस लघु शिलालेख में अशोक का बुद्धाशाक एवं अशोक नाम मिलता है? बुद्ध शाक या अशोक नाम मिलता है तो मास्की शिलालेख में। किसमें? मास्की में। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक का कौन सा अभिलेख दो भाषाओं ग्रीक अरामेइक में प्राप्त होता है? ग्रीक अरामेइक में प्राप्त होता है तो सरे कुना, याद रखिए सरे कुना जो शिलालेख है वह ग्रीक और अरामेइक में प्राप्त होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण अशोक ने ही करवाया था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज का वर्गीकरण कितने भागों में किया था? तो उसने सात भागों में बांटा था भारतीय समाज को। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, किस मौर्य शासक ने धम्म की प्रतिपादन किया था? तो धम्म का प्रतिपादन किए थे आपके चंद ए अशोक, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो बताना है कौन सा कथन असत्य है। तो अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था, ये तो सही है। चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी, ये भी सही है। अशोक ने धम्म की परिभाषा राहुलोवादसूत्र नामक बौद्ध ग्रंथ से ली थी, ली गई थी, ठीक है। ये तीनों ऑप्शन सही है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, मौर्य काल में विष्ठ किसे कहा जाता था? तो मौर्य काल में जो विष्ट शब्द था वो कहा जाता था निःशुल्क श्रम को। किसको? निःशुल्क श्रम को। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने अश्वमेघ यज्ञ कराया था? तो पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेघ यज्ञ कराए थे, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध व्याकरणाचार्य पतंजलि किसके समकालीन थे? पतंजलि थे, पतंजलि को तो सभी लोग जानते हैं, किसके समकालीन है ये पूछा गया है आपसे। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही है, पुष्यमित्र शुंग। याद किया, पुष्यमित्र शुंग के ही समकालीन थे, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट है, शुंग वंश के संस्थापक कौन था? तो शुंग वंश का जो संस्थापक था पुष्यमित्र शुंग ही था, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भूमिदान का सर्वप्रथम उल्लेख किस राजवंश के समय का प्राप्त होता है? किस समय में प्राप्त होता है? थोड़ा मिस प्रिंटिंग है, ठीक है। भूदान का सर्वप्रथम उल्लेख किस राजवंश के समय प्राप्त होता है, समय में प्राप्त होता है, ये पूछा गया है आपसे। तो इस क्वेश्चन का जो है कि ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, सातवाहन वंश। सातवाहन में भूदान का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीशे के सिक्के का किस राजवंश शासकों ने चलाए थे? शीशे का सिक्का जो है किस राजवंश के शासकों ने शासकों ने चलवाए थे? तो सातवाहनों ने चलवाया था। किसने? सातवाहनों ने। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट्टी टू है, भारत में सबसे पहले किस वंश के शासकों ने सोने के सिक्के चलाए थे? तो भारत में सबसे पहले सोने का सिक्का जो है इंडो ग्रीक शासकों ने चलाया था। किसने? इंडो ग्रीक शासकों ने। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजा के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था? तो सेंट थॉमस जो था वो आया था आपका गोंदो फर्निस के, किसके? गोंदो फर्निस के शासनकाल में भारत आया था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश के जो संस्थापक था वो था श्रीगुप्त। कौन? श्रीगुप्त। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम राज महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी? तो चंद्रगुप्त प्रथम। याद रखिए, चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस गुप्त शासक को कविराज कहा जाता था? तो याद रखिएगा, जो कविराज थे, कविराज के नाम से समुद्रगुप्त को जाना जाता था। किसको? समुद्रगुप्त को। इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता था? समुद्रगुप्त को ही नेपोलियन कहा जाता है। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को ही कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस गुप्त शासक से भगवान बुद्ध की मंदिर का बनवाने की अनुमति मांगी थी? तो भगवान बुद्ध के मंदिर बनाने की अनुमति जो है मेघवर्मन ने समुद्रगुप्त से ही मांगी थी। किससे? समुद्रगुप्त से ही। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए से हो जाएगा, समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी यात्री फहान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो जो फहान था चीनी यात्री वो आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। किसके? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने किस उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के जारी किए थे? तो जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे वो शकों को पराजित करने के बाद चांदी के सिक्के जारी किए थे। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, गुप्तकालीन नवरत्न किस शासक के दरबार में थे? जो नवरत्न थे गुप्तकालीन वो किसके दरबार में थे पूछा गया है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आपको बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो मेहरौली के स्तंभ लेख का संबंध गुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय से है, ये तो सही है मेहरौली का संबंध। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने कराया था, ये भी सही है। भारत पर हुणों का आक्रमण स्कंदगुप्त के समय में हुआ था, ये भी सही है। तो उपरोक्त सही ही याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही है, उपरोक्त सभी तीनों ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो जो गुप्तकालीन सिक्के थे यानी गुप्तकाल में जो स्वर्ण के सिक्के होते थे उसको क्या कहा जाता था? उसको दिनार कहा जाता था। क्या? दिनार। तो इसका ऑप्शन नंबर इस हो जाएगा 93 का। नेक्स्ट है, मंदिर निर्माण की कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? तो मंदिर निर्माण का जो कला था उसका शुरुआत हुआ था गुप्त काल में। कब? गुप्त काल में। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट नमूना है। जो गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोच्च जो नमूना है सर्वश्रेष्ठ वो है देवगढ़ का दशावतार मंदिर। याद रखिएगा, देवगढ़ का जो दशावतार मंदिर है और गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट नमूना है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक सोने के सिक्के किस काल में जारी हुए थे? तो सर्वाधिक जो सोने के सिक्के है पूछा जा रहा है किस शासनकाल में जारी हुए, तो हुआ था गुप्त काल में ही जारी हुआ था। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 97 है, हर्षवर्धन की राजधानी थी। तो हर्षवर्धन की जो राजधानी थी वो पूछा गया है वो थी कन्नौज। कहाँ थी? कन्नौज। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हेनसांग जो आया था हर्षवर्धन के ही शासनकाल में भारत आया था। नेक्स्ट है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो प्रयाग प्रशस्ति की जो रचना की थी वो किए थे आपके हरिसेन ने। किसने? हरिसेन ने। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर किस शासक ने हराया था? तो हर्षवर्धन को जो नर्मदा नदी के तट पर हराया गया था और हराया गया था आपके पुलकेशिन द्वितीय द्वारा। किसके द्वारा? पुलकेशिन द्वितीय। याद रखिएगा प्रथम द्वितीय दोनों है, तो इसमें द्वितीय पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट है, कन्नौज के लिए, ठीक है, कन्नौज के लिए हुए त्रिपक्षीय युद्ध को अंततः किसने जीता था? जो त्रिपक्षीय युद्ध हुआ था कन्नौज का, उसको अंततः किसने जीता था? तो प्रतिहारों ने जीता था। किसने? प्रतिहार ने। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो एलोरा का जो कैलाश मंदिर था उसका निर्माण कराया था कृष्ण प्रथम ने। किसने? कृष्ण प्रथम ने। ध्यान दीजिएगा, कृष्ण प्रथम, इसको याद रखिएगा, प्रथम द्वितीय, ठीक है। कृष्ण प्रथम ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था। नेक्स्ट है, स्थानीय स्वशासन किसके शासन प्रशासन की विशेषता थी? जो स्थानीय प्रशासन है किसके शासन की विशेषता थी? तो चोलों की थी। किसके? चोलों की थी। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा इसको। दोस्तों अगर video पसंद आ रहा है तो video को लाइक जरूर करिएगा। अगर आप यूपीपेट की तैयारी कर रहे हैं तो हम भारत के जो सभी राज्य हैं, 28 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे रहा हूँ और साथ में आई बटन में भी उसका लिंक दे रहा हूँ, उसको जाकर जरूर देखिएगा। उसमें सभी राज्यों से संबंधित इंपॉर्टेंट कुल 8 फैक्ट रखे गए हैं, जैसे कि लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट्स सभी 28 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के रखे गए हैं। अगर वह video आपने अभी तक नहीं देखा है तो उस video को जरूर देख लीजिएगा एक बार, क्योंकि उससे आपको यूपी पेट के एग्जाम में जरूर video देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 104 की तरफ। तो 712 ईस्वी में भारत पर हमला, सफल हमला सर्वप्रथम किस मुस्लिम ने किया था? कहने का तात्पर्य है कि भारत पर जो पहला सफल हमला किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने किया था, तो जो सफल हो गया था, ठीक है, तो मोहम्मद बिन कासिम। याद रखिएगा मोहम्मद बिन कासिम पहला मुसलमान था जो सफल हमला किया था, यानी सफलता प्राप्त की थी हमला करने पर। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, 104 का ए सही है, इसको ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया था? तो मोहम्मद गजनवी जो भारत पर आक्रमण किया था टोटल 17 बार आक्रमण किया था। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के आक्रमणों में सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? तो महमूद जो गजनवी था इसमें सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण जो है वो सोमनाथ के मंदिर पर जो आक्रमण था वही है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 107 है, महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अलबरूनी ने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो अलबरूनी जो था वो किसका रचना किया था? तो किताब उल हिंद का। किताब उल हिंद की रचना अलबरूनी ने किया था। वो किसके साथ आया था? तो महमूद गजनवी के साथ आया था। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, भारत का वह पहला शासक कौन था जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? तो मोहम्मद गोरी को जो पराजित करने वाला पहला शासक था वह था मूलराज द्वितीय। याद रखिएगा मूलराज द्वितीय पहला शासक था जो मोहम्मद गोरी को हराया था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहनामा के रचयिता हैं। तो शाहनामा के रचयिता आपसे पूछा गया है तो है आपके फिरदौसी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, फिरदौसी शाहनामा के रचयिता है। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की मृत्यु चौगान अर्थात पोलो खेलते समय हो गई थी? तो हो गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक का। याद रखिएगा, पोलो खेलते समय इनकी मृत्यु हो गई थी घोड़े पर से गिर करके। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 111 है दोस्तों, कुतुब मीनार का निर्माण, कुतुब मीनार का निर्माण किस सूफी की याद में किया गया था? तो किस सूफी की याद में किया गया था? तो गया था आपका कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में बनाया गया था कुतुब मीनार। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन थी? तो थी आपकी रजिया सुल्तान। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, रजिया सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्तादारी प्रथा किसके प्रारंभ की? इक्तादारी जो प्रथा है सर्वप्रथम किसने चालू किया था? तो ये पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर डी है इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश ने इक्तादारी प्रथा को प्रारंभ किया था। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिजदा पोबास, सिजदा एवं पोबास प्रथा की किसने शुरुआत की थी? तो भारत में सिजदा और पोबास प्रथा की शुरुआत किसने की थी ये पूछा गया है। तो वो जो शुरू किया गया था वो किए थे बलबन। कौन? बलबन। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 115 है, पूछा गया निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी? तो बाजार नियंत्रण व्यवस्था जो है किसने लागू किया था? तो आपके किए थे हाँ अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 160 है, तूती ए हिंद यानी हिंद का तोता, तूती ए हिंद या हिंद का तोता किसे कहा जाता था? तो ये कहा जाता था आपके अमीर खुसरो को। किसको? अमीर खुसरो को जो है तोते, तोता ए हिंद, याद रखिएगा तूती ए हिंद या हिंद का तोता कहा जाता था अमीर खुसरो को। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 70 है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक जो थे अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित किए थे? तो किए थे दौलताबाद में। कहाँ? दौलताबाद में। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, दौलताबाद। नेक्स्ट है, किताब उल रहेला, रेहला, ठीक है, किताब उल रेहला का लेखक इब्न बतूता कहाँ का निवासी था? किताब उल रेहला का लेखक इब्न बतूता कहाँ का जो निवासी था? इब्न बतूता, ध्यान दीजिएगा, इब्न बतूता थे आपके मोरक्को के। कहाँ के? मोरक्को के। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवाने अमीर कोही विभाग की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? तो वो किए थे आपके मोहम्मद बिन तुगलक। ध्यान दीजिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक। तो 119 का आपका ए सही है, मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 120 है, सुल्तनत, सल्तनत कालीन किस सुल्तान ने सर्वप्रथम किसानों पर सिंचाई कर ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? तो किसने लगाया था? तो लगाया था आपका फिरोज तुगलक ने। याद रखिएगा, फिरोज तुगलक ने जजिया कर ब्राह्मणों पर और किसानों पर सिंचाई कर सबसे पहले लगाया था। ये ट्वेंटी वन है, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस शासक ने किया था? तो सांकेतिक मुद्रा का जो शास आपका प्रचलन था वो मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, इसमें पूछा गया है दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान गुरुमुखी, याद रखिएगा गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था? गुलरुखी उपनाम से कौन सा सल्तनत जो है दिल्ली सल्तनत का शासक जो था लिखता था गुलरुखी नाम से कविताएं? तो इसका क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही है। याद रखिएगा सिकंदर लोदी जो था वह गुलरुखी नामक कविताएं लिखता था। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, किस सुल्तान ने टोपरा तथा मेरठ से अशोक स्तंभ को लाकर दिल्ली में स्थापित किया था? क्या कहा जा रहा है? टोपरा और मेरठ से अशोक स्तंभ को दिल्ली लाकर स्थापित किसने कराया था, ये पूछा गया आपका। तो एक फिरोज तुगलक ने कराया था। किसने? फिरोज तुगलक ने। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर के आक्रमण के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो बाबर जब आक्रमण किया था तो दिल्ली का सुल्तान कौन था, ये आपसे पूछा गया है। तो वो थे इब्राहिम लोदी। कौन था? इब्राहिम लोदी। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो किए थे हरिहर और बुक्का ने। किसने? हरिहर और बुक्का ने। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टदिग्गज किस शासक के दरबार को सुशोभित करते थे? तो अष्टदिग्गज जो थे वो कृष्ण राय, कृष्णदेव राय के, कृष्णदेव, कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय द्वारा रचित अमुक्त माल्यद, अमुक्त माल्यद किस भाषा का ग्रंथ है? अमुक्त माल्यद जो है कृष्णदेव राय द्वारा रचित थी, वह किस भाषा का है? तो है तेलुगु का। याद रखिएगा तेलुगु का। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, प्रसिद्ध विट्ठल स्वामी का मंदिर तथा हजारा, हजारा का मंदिर का निर्माण किसने कराया था? विट्ठल स्वामी का मंदिर और हजारा का मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो कराया था आपके कृष्णदेव राय ने ही कराया था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं उनका दरबार दरगाह है अजमेर में। कहाँ है? अजमेर में। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, सुहरावर्दी सिलसिला का मुख्य केंद्र कहाँ था? जो सुहरावर्दी सिलसिला था उसका मुख्य केंद्र था आपका पंजाब में। कहाँ था? पंजाब में। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी संतों के शिष्यों को क्या कहा जाता था? तो सूफी संत के जो शिष्य थे उनको क्या कहता था? तो उनको कहा था मुरीद। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशिष्टाद्वैत, विशिष्टाद्वैत मत के प्रवर्तक थे। तो विशिष्टाद्वैत मत के प्रवर्तक थे आपके रामानुजाचार्य। कौन थे? रामानुजाचार्य। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, अद्वैतवाद, अद्वैतवाद मत के प्रवर्तक किसने किया था? प्रवर्तन किसने किया था? तो किए थे आपके शंकराचार्य। कौन? शंकराचार्य। अद्वैतवाद मत के प्रवर्तक थे शंकराचार्य, विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक थे रामानुजाचार्य। इसको याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के विस्तार का श्रेय किसे जाता है? तो याद रखिएगा, भक्ति आंदोलन का जो विस्तार उत्तर भारत में हुआ उसके जो श्रेय सबसे बड़ा है वो है रामानंद को। किसको? रामानंद को। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस संत का संबंध जुलाहा जाति से है? तो जुलाहा जाति से संबंध कबीरदास का है। किसका? कबीरदास का। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 136 है, दोहावली कवितावली विनय पत्रिका जैसी भक्त रचनाएं किस भक्ति संत की है? तो यह है आपकी तुलसीदास की। याद रखिए, दोहावली कवितावली और विनय पत्रिका किसने लिखा था? तो है तुलसीदास का। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के प्रिय भजन, ठीक है, वैष्णव जनते तेरे कहिए, वैष्णव जनते तेरे कहिए, जो कि महात्मा गांधी अक्सर गाया करते थे। पूछा जा रहा है कि इसके रचयिता कौन थे? तो नरसी मेहता थे। कौन? नरसी मेहता। तो इसको हमेशा याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही है। दोस्तों हम लोग कल 138 इससे स्टार्ट करेंगे और जो बचा हुआ 300 क्वेश्चन का है पूरा समाप्त कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये video आपको कैसा लगा दोस्तों? अगर हमारा परिश्रम आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो video को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करिएगा। साथ में दोस्तों अगर कोई भी ग्रुप से जुड़े होंगे स्टडी ग्रुप से तो उसमें video को शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों हम लोग फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद।